तो दोस्तों कई सालों बाद हमें अक्षे कुमार और दिपिका पादुगोन एक साथ एकी फिलिम में नजराने वाली है और सोने पे सुहा गई एक एक एक्शन मोवी होने वाली है जिहां सबसे पहले अक्षे कुमार और दिपीका पादुगोन 2009 में आई चांदनी चक्टु चैना में देखा था अक्षे फिलिम में सिद्धू दिपीका सूजी की भूमिका में दिखी इसके बाद साल 2010 में हाउस फिल में इन्हें एक साथ देखा गया जहां अक्षे कुमार आरोश की भूमिका में थी वही दिपीका सैंडी राव की भूमिका में थी वही साल 2011 में एक बार फिर अक्षे कुमार और दिपीका एक साथ देशी बॉइज में दिखी जहां अक्षे कुमार जेरी की भूमिका में तो दिपीका राधिका बन गई इसकी बाद दोनों किसी भी मूवी में लीड केरेक्टर के तोर पर नहीं दिखे अब लंबे अंतराल के बाद खबरें हैं दोनों एक फिल्म लेकर आ रहे हैं और दर्शक भी कब से अक्षे कुमार और दिपीका पादुकौन को एक साथ एक फिल्म में देखना चाहते थे वही ताजा खबरे हैं कि अक्षे कुमार की बेबी टू का सीक्वल बनने जा रहा हैं जिसमें हमें दिपीका पादुकौन नजराने वाली हैं आपको बता दिया अभी तक ये कंफर्म नहीं हुआ है कि बेबी टू में कौन-कौन होने वाला हैं लेकिन जो इंसाइट खबरे लेकिन सबसे बड़ी खबर तो तब होगी जब बेबी टू में ये दोनों देखने को मिले बता दे नीरज पांडे द्वारा निर्देशित फिलिम बेबी जो की जनवरी 2015 में रिलीज हुई थी इस फिलिम को दर्शुकों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया था इस फिलिम में अक्षे कुमार ने स्पेशल कॉप की भूमी का निभाई थी वैसे दोस्तों आप कितने एक्साइटेड है इन दोनों को एक साथ देखने के रिए कमेंट करके जरूर बताना बाकि अगर आप भी अक्षे कुमार के डाय हाट फ्यान है तो एस ये अक्षे सर की हरे एक मोवी की अपडेट के लिए हमरे चैनल को सब्सक्राइब करें